हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक देवतवाल और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। भाइयों, अगर आप राजस्थान के किसान हैं तो इस वीडियो को भाइयों पूरा देखना। देश में पहली बार होने जा रहा है ऐसा राजस्थान के किसानों के लिए आई सबसे बड़ी खुशखबरी। जी हां भाइयों, अगर आप राजस्थान के किसान हैं तो हम आपको बताएंगे देश में पहली बार ऑनलाइन फसल ऋण वितरण किया जा रहा है, किसानों को होगा बहुत बड़ा लाभ, यह दस्तावेज जरूरी। जी हाँ भाइयों, आप ऑनलाइन फसल के ऋण किस प्रकार ले सकते हैं उसकी सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे, तो वीडियो अंत तक पूरा देखना। और जो भाई हमसे जुड़ना चाहता है नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबाकर हमारे साथ जुड़ सकता है। साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लेना ताकि अंत में कोई भी नेक्स्ट डालू उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। भाई आपसे विनती, अगर आप किसान हैं और आप राजस्थान के रहने वाले हैं तो इस वीडियो को जरूर शेयर करना ताकि सभी किसान भाइयों तक ये वीडियो पहुंचे। और जैसे आप इस वीडियो को सुनकर खुश हो जाएंगे तो उनके पास भी वीडियो जाएगी तो वो भी इसका लाभ लेने के लिए खुश हो जाएंगे। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। देश में राजस्थान पहला ऐसा राज्य है जहां सरकारी बैंकों के माध्यम से किसानों को फसली ऋण वितरण की प्रक्रिया को पेपरलेस कर दिया गया है, यानी कि ऑनलाइन। अब सरकारी फसली ऋण पोर्टल से वितरण की शुरुआत की जा चुकी है। इसके साथ ही राजस्थान अब सरकारी क्षेत्र में डिजिटल क्रांति की ओर अग्रसर हो रहा है। सरकारी फसली ऋण ऑनलाइन पंजीकरण व वितरण योजना तीन जून सोमवार से प्रारंभ होगी। यानी कि भाइयों ऑनलाइन आपन कर्ज लेने के लिए जो फसल का कर्ज होता है वो अब ऑनलाइन तीन जून से स्टार्ट होगा, यानी कि भाइयों आज से। इस योजना में सरकारी समिति के सदस्य किसानों को ग्राम सेवा सहकारी समितियों एवं बहुउद्देशीय कृषि ऋणदारी सहकारी समितियों के माध्यम से फसली ऋण का वितरण ऑनलाइन किया जाएगा। यानी कि भाइयों जो अपनी सरकारी समिति होती है ना, जिनको हम पंचायत की सरकारी समिति होती है, वहां से इसका जो ऑनलाइन का फॉर्म मिलेगा। इसके अनुसार किसान को समिति या ई मित्र केंद्र पर जाकर ऑनलाइन पंजीकरण कराना होगा। ई मित्र तो भाइयों सब जानते होंगे, आपको ई मित्र पर जाकर इसका ऑनलाइन पंजीकरण होगा। पंजीयन बायोमेट्रिक सत्यापन के आधार पर किया जाएगा। यानी कि भाइयों जो बायोमेट्रिक अंगूठे के जो निशान होता है उससे बायोमेट्रिक जो पंजीयन होता है, जो रियल में जिस किसान के नाम से होगा वही उसको कर पाएगा। इसका सदस्य किसानों को फसली ऋण डिजिटल मेंबर रजिस्टर के माध्यम से वितरण किया जाएगा। यानी कि जब आप इसमें एक बार रजिस्ट्रेशन करा लोगे तो आपके अकाउंट में आराम से जो फसल के ऋण होता है वो आपके खाते में मिल जाएगा। किसान से आवेदन प्राप्त करने की संपूर्ण प्रक्रिया को ऑनलाइन किया गया है। प्रदेश में दस लाख से नए किसानों को सरकारी बैंकों के माध्यम से आगामी फसल ऋण में फसल ऋण मुहैया किया जाएगा। यानी कि भाइयों जब ऑनलाइन ये माध्यम हो चुका है, आज तीन तारीख है, तो आज से आप ई मित्र पर जाकर इसका ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो। अब आप पंजीकरण कैसे करा सकते हो हम उसकी विस्तार जानकारी देते हैं। ग्राम सेवा सहकारी समिति से निःशुल्क आवेदन पत्र प्राप्त करें। जो ग्राम की सहकारी समिति होती है आप वहां से इसका पंजीयन का जो फॉर्म मिल जाएगा। किसी भी समिति या ई मित्र केंद्र पर जाकर पंजीयन कराएं। सिंपल आप ई मित्र पर जाओ और पंजीयन करा दो। उससे बोला कि जो फसल के किसान के लिए फसल ऋण मिल रहा है ऑनलाइन, उसके लिए हमें फॉर्म भरना है। पंजीयन की सूचना मोबाइल पर मैसेज पर दी जाएगी, साथ ही रसीद भी दी जाएगी जिस पर एक यूनिक आवेदन क्रमांक क्रमांक होगा। यानी कि बाद जो आप एक फॉर्म भरोगे तो जो आपके मोबाइल नंबर डाले जाएंगे उस पर एक मैसेज आ जाएगा, फॉर्म भरते ही उसमें आपका रसीद नंबर और आपका यूनिक नंबर आ जाएगा।
उसके बाद आपको क्या क्या दस्तावेज चाहिए? एक तो सबसे पहले आपका आधार कार्ड होना चाहिए, सरकारी बैंक खाता होना चाहिए और एक आईएफएससी नंबर होना चाहिए, राजस्व रिकॉर्ड में दर्ज भूमि का विवरण होना चाहिए, समितियों अन्य बैंक संस्थाओं के लिए ऋण की सूचना होनी चाहिए। यानी कि बायो सिंपल एक बैंक खाता होना चाहिए, आधार नंबर होना चाहिए और सरकारी बैंक का खाता संख्या होना चाहिए। तो भाइयों ये सब बस आपको चाहिए। इसके साथ ही तीन माध्यमों से आप इसके लिए फसल ऋण प्राप्त कर सकोगे। एक तो एटीएम के माध्यम से, दूसरा डेबिट कार्ड के माध्यम से और तीसरा बैंक में जाकर ही आप इसके लिए लोन पा सकते हो। वित्तीय पारदर्शिता आएगी और किसानों के लिए हित सुरक्षित में पैक्स और लैंपस में फसलें ऋण संपूर्ण प्रक्रिया ऑनलाइन कर दी गई है। तो भाइयों आपको राय है कि जिन भाइयों ने अभी तक आधार कार्ड को बायोमेट्रिक नहीं कराया है, ई मित्र पर जाकर अपनी अंगुलियों के निशानों को दोबारा स्कैन कराकर अपने आधार कार्ड को बायोमेट्रिक हो जाएगा। बायोमेट्रिक होने से क्या फायदा होगा कि अपने आधार कार्ड नंबर से आपका मोबाइल नंबर और जो आपका बैंक खाता होगा वो तीनों जुड़ जाएंगे, जिससे आपको लाभ मिलेगा। ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद सीधे आपके खाते में मिल जाएगा। तो भाई हम आशा करते हैं मैंने जो आपको जानकारी दी हूँ आपको समझ में आ गई होगी। आपको कुछ नहीं करा, ई मित्र से जो फसल ऋण होता था पहले बैंक में जाकर मिलता था, आजकल उसको ऑनलाइन करके ई मित्र से मिलने लग गया है। आपको ई मित्र पर जाकर बोलना होगा कि मुझे फसल के जो ऋण मिलता है ऑनलाइन उसका फॉर्म भरना है, ई मित्र वाला आपका फॉर्म भर देगा ऑनलाइन। तो इस प्रकार आपके खाते में डायरेक्ट जितना भी आप फसल के लिए ऋण लेना चाहते हो वो सीधा आपका अकाउंट में आ जाएगा बायोमेट्रिक के तरीके से। तो आइए बहुत बड़ी खुशखबरी हम आशा करते हैं जिस प्रकार आपने ये खबर सुनकर खुश खुश हो गए होंगे, क्योंकि जो पहले झंझट होता था, पहले बैंक में जाने चक्कर काटने पड़ते थे, वो चक्कर अब आपको काटने नहीं पड़ेंगे। डायरेक्ट ई मित्र पर जाओ, ऑनलाइन पंजीकरण कराओ और आपके अकाउंट रुपये में आपके खाते में सीधे रुपये आ जाएंगे। तो भाइयों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आप राजस्थान के किसान हो तो सभी राजस्थान वासियों तक ये वीडियो पहुंचनी चाहिए और वो भी इसका लाभ उठा सके घर बैठे। तो वीडियो जल्द से ज़्यादा शेयर शेयर करें। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं या फिर आपका कोई कमेंट हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आपका आधार कार्ड नंबर और आपका नाम हमें कमेंट करके बताओ, तो हम आपको आधार कार्ड को चेक करके बता देंगे कि आप इस योजना के लिए एलिजिबल है या नहीं है। तो हमें कमेंट करके आपका आधार कार्ड नंबर और मोबाइल नंबर नीचे और नाम आपका कमेंट करके जल्द से जल्द बताएं। और जो हमसे जुड़ना चाहता है नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबाकर हमारे साथ जुड़ सकता है। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाना ताकि अंदर में कोई भी नेक्स्ट डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो वीडियो में आज इतना ही भाइयों, जय हिंद जय भारत।